वेलकम एवरीवन, आज हम लोग Unit 10 का लास्ट पार्ट करेंगे। तो हायर एजुकेशन का ये लास्ट पार्ट है। तो उसमें देखेंगे हम लोग पार्लियामेंट। पार्लियामेंट अगर देखा जाए तो फिर हम दो हिस्से में इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक है आपका राज्यसभा और दूसरा आपका लोकसभा। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं बाय द लेजिस्लेटिव असेंबली। तो लेजिस्लेटिव असेंबली क्या होता है? स्टेट में अभी आप देख रहे हैं कि स्टेट में आपका हो रहा है इलेक्शन। अब इस इलेक्शंस में जिन मिनिस्टर्स को इलेक्ट किया जाएगा वो इलेक्ट होके जाएँगे लेजिस्लेटिव असेंबली में, और फिर लेजिस्लेटिव असेंबली से वो मेंबर्स सिलेक्ट करेंगे, मतलब ये अपने से सिलेक्शन करेंगे राज्यसभा के लिए मेंबर्स। तो ऐसे सिलेक्ट होते हैं राज्यसभा के मेंबर्स। तो ये सिलेक्शन कैसे होता है? ये होता है इनडायरेक्टली, क्योंकि अगर डायरेक्टली देखा जाए तो लोगों ने लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स को सिलेक्ट किया था और लेजिस्लेटिव असेंबली के जो मेंबर्स हैं उन्होंने जाके सिलेक्ट किया आपके राज्यसभा के मेंबर्स को। तो ऐसे सिलेक्ट होते हैं आपके राज्यसभा के मेंबर्स। अगर टोटल सीट देखा जाए तो टोटल आपके 250 सीट्स है। अब ये याद रखिएगा कि अभी राज्यसभा पर है, इसके बाद लोकसभा, तो सभी जो सीट्स है वो है मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स। तो इसके टोटल सीट कितने मैक्सिमम नंबर, तो फिर 250। इसमें से आपके 238 सीट जो है वो सीट है for the state and union territories. और बाकी जो 12 सीट है उनमें कौन रहेंगे वो डिसाइड करते हैं प्रेसिडेंट। तो जो फेमस पर्सनालिटी होता है या फिर किसी प्रोडक्शन लाइन में इन्वेंशन, साइंटिस्ट, ऐसे किसी लाइन में जो होते हैं जिन्होंने इंडिया के लिए बहुत कंट्रीब्यूशन किया, उन्हें सिलेक्ट किया जाता है। तो इन 12 को कौन सिलेक्ट करता है? तो प्रेसिडेंट। तो क्या हो गया, 238 हमारे स्टेट और यूनियन टेरिटरी से और 12 को सिलेक्ट करते हैं हमारे प्रेसिडेंट। तो टोटल सीट्स हो गए आपके 250। ये जो राज्यसभा है ये एक परमानेंट बॉडी है, मतलब ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होता है। पर इसके जो मेंबर्स होते हैं राज्यसभा के मेंबर्स, इन्हें इलेक्ट किया जाता है for a period of 6 years. Sorry, यहाँ पर 16 नहीं होगा, for a period of 6 years उनको इलेक्ट किया जाता है। तो ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होता है, लेकिन 1/3 ऑफ द मेंबर्स जो है they retire after every 2 years.
तो इसे अगर देखा जाए तो ये एक परमानेंट बॉडी है, ये कभी डिसॉल्व नहीं होता है। सिर्फ इसके जो मेंबर्स है छः साल बाद इनका टाइम खत्म हो जाता है, मतलब इन्हें अगर चाहे तो फिर से इलेक्ट कर सकते हैं, पर छः साल बाद इनका खत्म हो जाता है। और जितने हाउस में मेंबर है उनमें से one third of the member retire after every two years. तो मान लीजिए इलेक्शन में है, राज्यसभा में है टोटल 90 मेंबर्स, तो one third of the members कितने हो गए, तो ये हो गए आपके 90 इंटू वन थर्ड, ये 3 और 90 कट गया 30। तो फिर 30 मेंबर्स जो है they will be retiring after every two years. इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर का है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो होते हैं वो होते हैं आपके वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो इसके प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होते हैं? प्रिसाइडिंग ऑफिसर मतलब क्या होता है पहले समझते हैं। प्रिसाइडिंग ऑफिसर मतलब जो पूरा काम चल रहा है राज्यसभा में उसके जो हेड होते हैं। तो आप देखेंगे अगर राज्यसभा या फिर लोकसभा का टेलीकास्ट देखेंगे तो उसमें एक इंसान जो है एकदम ऊपर के चेयर में बैठे रहता है और वही परमिशन देता है कि आप बोलिए या फिर आप बोलिए, ये बिल पास हो गया या फिर इस पे वोटिंग होगा, तो सब कुछ वही डिसाइड करता है। तो राज्यसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन है? तो वो है आपके वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। फिर हम लोग आएंगे लोकसभा में। लोकसभा में कौन होते हैं? वो रहते हैं आपके डायरेक्टली इलेक्टेड। तो हम लोग जिन मेंबर्स को डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं सेंटर के लिए, वो जाके कहाँ पर बैठते हैं? वो बैठते हैं आपके लोकसभा में। ये क्या है? Directly elected by the people. यहाँ पर अगर सीट देखा जाए, ये फिर से आपका मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स है, ये है आपका 530 सीट। तो लोकसभा में कितने टोटल सीट है? तो फिर 530। इनमें से 20 आपके यूनियन टेरिटरीज के लिए, सॉरी 530 सीट जो है वो सिर्फ स्टेट के लिए है, 20 सीट आपके यूनियन टेरिटरीज के लिए और दो सीट जो है वो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए है। तो फिर कितना सीट हो गया टोटल? 530 सीट जो कि स्टेट के लिए, 20 सीट जो कि यूनियन टेरिटरी के लिए और दो सीट जो प्रेसिडेंट सिलेक्ट करते हैं जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से होते हैं। तो यहाँ पर टोटल हो गए आपके five five two, five fifty two total seats. अगर इसको देखा जाए तो लोकसभा आपका कोई परमानेंट हाउस नहीं होता है। लोकसभा को डिसॉल्व किया जाता है every five years. Every five years फिर से इलेक्शन होते हैं और एवरी फाइव इयर्स लोकसभा को चेंज कर दिया जाता है। इसके जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है आपके स्पीकर।
और ये स्पीकर कौन होते हैं? स्पीकर होते हैं member of the house. Speaker is a member of the house. पर राज्यसभा में अगर देखेंगे तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन थे? तो वहां पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर थे आपके vice president of India and he is not a member of the house. और यहाँ पर स्पीकर जो है he is a member of the house. उसके बाद देखेंगे कुछ स्पेशल पावर्स जो लोकसभा को मिलता है। तो यहाँ पर जो स्पीकर है he presides over the joint sitting in the house. मान लीजिए कोई बिल है तो दो हाउसेज है, राज्यसभा और लोकसभा। तो मान लीजिए कोई बिल है और वो बिल आपके राज्यसभा में तो पास हो गया पर लोकसभा में पास नहीं हुआ, या फिर राज्यसभा में पास हो गया पर लोकसभा में पास नहीं हुआ, तो क्या होगा, बिल झूलते रहेगा। पर ऐसा अगर कोई बिल है जो कि पास करवाना ही है तो क्या होता है, दोनों हाउसेस को मिला दिया जाता है, राज्यसभा और लोकसभा। और इसमें प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होते हैं? यहाँ पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं आपके स्पीकर। तो जब भी आपका जॉइंट सेशन होता है जहां पर राज्यसभा और लोकसभा दोनों को मिला दिया जाता है, तब आपके प्रिसाइडिंग ऑफिसर बन जाते हैं लोकसभा के स्पीकर। फिर कॉन्फिडेंस और नो कॉन्फिडेंस मोशन दोनों को इनिशिएट और पास किया जाता है ओनली इन लोकसभा। तो मान लीजिए आप न्यूज़ में देखते ही होंगे कि इस मिनिस्टर के खिलाफ या इस पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया जाएगा कि लोगों को उसके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है। तो ये सब मोशन जो है ये सब आप पास करते हैं सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में। इसको आप इंट्रोड्यूस भी सिर्फ लोकसभा में कर सकते हैं और पास भी अगर करना चाहे तो लोकसभा में करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, money bill can be introduce only in Lok Sabha. तो ये जो मनी बिल होता है, मतलब गवर्नमेंट कितना पैसा खर्चा करेगा, कितना पैसा लिया जाएगा, ये सब का जो बिल होता है ये सब आपका इंट्रोड्यूस किया जा सकता है सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में। राज्यसभा का इसका बहुत कम पावर रहता है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, दो हाउसेस है, एक लोक और एक राज्यसभा। लोकसभा को बोला जाता है आपका लोअर हाउस और राज्यसभा को बोला जाता है आपका अपर हाउस। तो मान लीजिए कोई मनी बिल है तो वो मनी बिल पहले इंट्रोड्यूस किया जाता है लोकसभा में। अब मान लीजिए लोकसभा में वो पास हो गया, अब वो जाता है राज्यसभा में। अब राज्यसभा में जब वो जाता है तो राज्यसभा मैक्सिमम 14 डेज तक आपका बिल रोक सकता है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली समझा जाएगा कि राज्यसभा ने वो बिल पास कर दिया, चाहे वो बिल पास करे कि ना पास करे। तो मनी बिल जब भी इंट्रोड्यूस होता है या फिर मनी बिल की जब बात होती है तब लोकसभा के पास बहुत ज़्यादा पावर रहता है। तो यहाँ पर आपने देखा कि लोकसभा के पास ज़्यादा पावर रहता है, और ये क्यों होता है? क्योंकि Lok Sabha is directly elected by the people, और इंडिया जो है एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जिसमें हम लोग अपने इलेक्शन पे डिसाइड करते हैं, इसलिए ये आप देखेंगे लोकसभा के पास बहुत ज़्यादा पावर रहता है। अब इसको एक बार जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स है उसको एक बार चार्ट में देख लेते हैं। तो आपको जो है हर एक डिटेल्स याद नहीं रखना है, सिर्फ इन दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस है वो याद रखने हैं, क्योंकि वही ज़्यादा एग्जाम में आता है। तो एक साइड पर लिख देते हैं लोकसभा, एक साइड पर लिख देते हैं राज्यसभा के बीच में। तो लोकसभा को क्या कहा जाता है? लोकसभा को कहा जाता है आपका लोअर हाउस। वहीं पे राज्यसभा को क्या कहा जाता है? राज्यसभा को कहा जाता है आपका अपर हाउस। लोकसभा का टर्म कितने टाइम के लिए होता है? ये होता है 5 इयर्स। और राज्यसभा का टर्म कितने टाइम के लिए होता है? तो ये होता है आपके 6 इयर्स। लोकसभा का अगर देखा जाए तो लोकसभा आपका डिसॉल्व होती है एवरी 5 ईयर, और वहीं पे अगर राज्यसभा का देखा जाए तो ये डिसॉल्व नहीं होती, डिसॉल्व पर जो 1/3 मेंबर्स है वो रिटायर करते हैं एवरी 2 इयर्स।
अब लोकसभा और राज्यसभा में और क्या डिफरेंसेस रह गए हैं? हम्म, हाँ, जो मेन डिफरेंस है, लोकसभा है डायरेक्टली इलेक्टेड, आपका डायरेक्टली इलेक्टेड, और राज्यसभा है आपका इनडायरेक्टली। तो ये लोकसभा और राज्यसभा में मेन डिफरेंसेस है जो आपको अच्छे तरीके से याद रखना होगा। इसके बाद हम लोग मनी बिल या फिर बजट के बारे में देखेंगे। तो फिर यूनियन बजट, अब यूनियन बजट क्या होता है? यूनियन बजट होता है मतलब गवर्नमेंट, गवर्नमेंट प्रेजेंट करती है कि उनका कितना खर्चा होगा या फिर उनको कितना पैसा चाहिए, वही है आपका यूनियन बजट। इसमें तीन टर्म्स है जो हम लोग को समझ लेना है। पहला है आपका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया क्या है? इसमें आपका जितना भी इंडिया, इंडियंस टैक्सेस भरते हैं, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो या फिर इनडायरेक्ट टैक्स हो, सब कुछ जितने टैक्सेस है सब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में जाता है। और आप सुनते ही होंगे खबर में कि इंडिया ने इतना लोन लिया या फिर इंडिया, इंडिया के ऊपर इतना इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रॉमिस किया गया, इतने इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा दिया गया इंडिया को, तो वो सब जाता है आपके कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में। और इंडिया में जितने भी आपके जॉब करते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपके सुप्रीम कोर्ट के जज है या फिर हायर ऑफिसर्स के पैसे हैं, वो सब सैलरीज आते हैं यहाँ से, जो आपके हाई लेवल ऑफिसर्स होते हैं, हाई लेवल ऑफिसर्स, उनके सारे खर्चे आते हैं यहाँ से, गवर्नमेंट जॉब का इनकम यहीं से आता है। और दूसरा, अगर गवर्नमेंट कोई डेवलपमेंट के लिए खर्चा करना चाहता है, डेवलपमेंट के लिए खर्चा करना चाहता है, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए, तो उनके लिए उन्हें पार्लियामेंट से परमिशन लेना पड़ता है और पार्लियामेंट में उसको प्रेजेंट करना पड़ता है। और after the approval of the parliament, इसमें आपका राज्यसभा और लोकसभा दोनों है, अप्रूवल जब मिलता है उन्हें फ्रॉम द पार्लियामेंट में, और उसके बाद ही वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल सकते हैं और इंडिया में काम कर सकते हैं। तो ये आपका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। फिर आता है आपका contingency fund of India. Contingency fund of India एक फिक्स्ड अमाउंट जो है।
एक फिक्स्ड अमाउंट रख दिया गया है जो कि आपका प्रेसिडेंट यूज कर सकते हैं। प्रेसिडेंट या फिर फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो है उस पैसे को यूज कर सकते हैं। और इसे कब किया जाता है यूज? इन इमरजेंसी सिचुएशन या फिर अनफॉर्सिन एक्सपेंडिचर। कोई अगर इमरजेंसी सिचुएशन आ गया तो उसी वक्त आपका पार्लियामेंट नहीं बुलाया जा सकता है और बिल को प्रेजेंट करना, पास करना काफी एक लॉन्ग टाइम लग जाता है। तो इसके लिए आपका एक कॉन्टिजेंसी फंड ऑफ इंडिया रखा गया है ताकि अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन हो तो यहीं से पैसा निकाल के आपका खर्चा किया जा सके। फिर है आपका public account of India. Public account of India क्या हो रहा है, आप मान लीजिए सेविंग्स करते हैं या फिर डोनेशंस देते हैं किसी कारण से, तो उसे कहा जाता है आपका पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया। तो जितना आपका पब्लिक का मनी है, मतलब ऐसे लोगों का, आम लोगों का जो मनी है उसे जहां पर रखा जाता है वही होता है आपका पब्लिक ऑफ इंडिया। जैसे आपने डोनेशन दे दिया या फिर फंड दे दिया, वो रखा जाता है in the public accounts of India. फिर हम लोग देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के बारे में। सुप्रीम कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट में सबसे पहले देखेंगे कि जज जो होते हैं उन्हें क्या क्या क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ता है। तो पहला है आपका should be a citizen of India, तो इंडिया के सिटीजन होने चाहिए, जो कि बहुत ही कॉमन है। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ रहे हैं। Has been a जज of high court of at least 5 years, कि कम से कम उन्हें जज होना पड़ेगा एक हाई कोर्ट के लिए एटलीस्ट 5 इयर्स, और उन्हें लगातार जज होना होगा of the high court for at least 5 years. ऐसा हो सकता है कि हाई कोर्ट में मानिए वो मान लीजिए कोलकाता के हाई कोर्ट में थे, फिर उन्हें दिल्ली के हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया, वहां से उनको महाराष्ट्र के हाई कोर्ट में ट्रांसफर किया, इससे फर्क नहीं पड़ता, पर सब कुछ मिला के उनको टोटल 5 साल तक आपका हाई कोर्ट का जज रहना होगा, इसके बीच में वो ब्रेक नहीं ले सकते। तो पहला क्राइटेरिया ये है कि उन्हें 5 साल तक आपका हाई कोर्ट का जज रहना होगा, या फिर यहाँ पर और होगा, या फिर उनको एडवोकेट रहना होगा हाई कोर्ट का फॉर एटलीस्ट 10 इयर्स। यहाँ पर भी सेम है, कोई भी कोर्ट जा सकते हैं, पर हाई कोर्ट में 10 साल तक आपको एडवोकेट रहना होगा। अगर जज रहेंगे तो 5 साल तक आपको हाई कोर्ट के जज रहना पड़ेगा, अगर आप एडवोकेट होंगे तो 10 साल तक आपको एडवोकेट होना होगा।
या फिर आप डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट है in the opinion of the president. President ऐसा भी आपको मान सकते हैं कि आपको लॉ का बहुत ज़्यादा ज्ञान है और इसलिए भी आपको सुप्रीम कोर्ट का जज मान सकते हैं। इन तीनों में से आपको एक फुलफिल करना होगा और should be a citizen of India. तो फिर यहाँ पर देखते हैं आपका परमानेंट क्या है जो आपको फुलफिल करना ही होगा, वो है आपका सिटीजन होना होगा। आपको सिटीजन होगा, सिटीजन होना होगा ऑफ इंडिया। और डिजायर्ड में देखते क्या क्या है। डिजायर्ड में है कि आपको पाँच साल तक हाई कोर्ट का एक जज होना होगा, हाई कोर्ट का जज, या फिर दस साल तक हाई कोर्ट के एडवोकेट, एडवोकेट या फिर एक distinguished jurist for the president. तो इन तीनों में से कोई भी एक अगर आप क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं और आप सिटीजन ऑफ इंडिया होते हैं तो फिर आप हाई सुप्रीम कोर्ट के जज हो सकते हैं। तो ये सारे हैं उनके क्राइटेरिया। अब ये देखा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के खिलाफ काफी जाती है, तो उन्हें ये देखना पड़ता है कि जो लॉ मेकर्स है, जो इंडिया में लॉ देखते हैं, वो किसी गवर्नमेंट को सपोर्ट ना करे, वो गवर्नमेंट के कंट्रोल से पूरी तरीके से दूर रहे। इसके लिए कुछ चीजें बनाई गई है। जैसा कि पहला है, सैलरीज और अलाउंसेस उनको जो मिलते हैं वो निकलता है आपका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। तो मैंने जैसा बताया पहले कि हायर ऑफिशियल्स जो है उनके सैलरीज निकलते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, मतलब उनके सैलरीज और अलाउंस जो है वो फिक्स रहेगा और उसको चेंज करने के लिए पार्लियामेंट जाना होगा और वहां से मेजॉरिटी लाना होगा, तभी आप तो चेंज कर सकते हैं। तो उनके सैलरीज और अलाउंसेस किसी मिनिस्टर के विश पे चेंज नहीं हो सकते। दूसरा है no ministers were involve in the selection. तो जो सुप्रीम कोर्ट के जज का सिलेक्शन होता है उसमें कोई भी आपका जो मिनिस्टर है उसे इन्वॉल्व नहीं किया जाता है। यहाँ पर जो आप देख रहे हैं प्रेसिडेंट, ये प्रेसिडेंट अपने से सिलेक्ट नहीं कर सकते और उन्हें दूसरे जो जज है उनका रिकमेंडेशन मानना होगा और ये रिकमेंडेशन उन पे बाइंडिंग है, मतलब जज जो रिकमेंडेशन करेंगे वही रिकमेंडेशन मानना होगा, प्रेसिडेंट सिर्फ एक फॉर्मल सिग्नेचर करेंगे। तो ऐसे करके no ministers were involve in the selection.
और तीसरा है can be removed only by the president. तो अगर आपको जज को रिमूव करना होगा, सुप्रीम कोर्ट के जो जज है उनको रिमूव करना होगा, तो खाली प्रेसिडेंट कर सकते हैं, और वो भी इतनी आसानी से नहीं कर सकते। उन्हें राज्यसभा और लोकसभा से दोनों जगह से बिल को पास करना होगा और दोनों से आपका मेजॉरिटी भी लेना होगा। दोनों हाउस जब मेजॉरिटी देंगे उसके बाद प्रेसिडेंट जो है उनको उनको निकाल सकते हैं। तो इतना कुछ प्रोटेक्शन दिया जाता है आपके जज को ताकि वो गवर्नमेंट से इन्फ्लुएंस ना हो। उसके बाद देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के जुरिस्डिक्शन। सुप्रीम कोर्ट क्या चीज में जुरिस्डिक्शन कर सकते हैं। पहला है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। इसका मतलब होता है वो केसेस जो डायरेक्टली जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास और सुप्रीम कोर्ट आपका जजमेंट पास करते हैं। दूसरा है आपका रिट। रिट आपको आपने कल का चैप्टर देखा होगा तो उसमें मैंने आर्टिकल 32 के बारे में बताया था कि आर्टिकल 32 क्या है। तो बाबा साहेब अंबेडकर ने जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था उसमें था आर्टिकल 32। आर्टिकल 32 में लोग को लिखा गया है कि अगर कोई भी इंस्टीट्यूशन या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन अगर हम लोग को फंडामेंटल राइट्स है वो हम लोग को ना दे तो फिर हम कोर्ट के पास जा सकते हैं। तो ऐसे केसेस जो हम लोग से हमारे जो गवर्नमेंट फंडामेंटल राइट्स है वो छीन लेती है, तो वो है आपका रिट जुरिस्डिक्शन। फंडामेंटल राइट्स है वो छीन लेती है तो वो है आपका रिट जुरिस्डिक्शन। फिर है आपका एपिलेट। एपिलेट का मतलब यही होता है, एपिलेट का मतलब यही होता है, मान लीजिए कोई लोअर कोर्ट है, जैसे कोई हाई कोर्ट हो गया या फिर रीजनल कोर्ट, तो सुप्रीम कोर्ट से तो सभी लोअर कोर्ट ही है। तो कोई कोर्ट में अगर कोई जजमेंट पास किया गया और अगर आपको लगा कि वो जजमेंट गलत है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो उस जजमेंट को लेके। उसी को कहा जाता है एपिलेट केस या फिर एपिलेट जुरिस्डिक्शन। फिर आता है आपका एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन आता है अंडर आर्टिकल 143। तो ये आता है अंडर आर्टिकल 143। एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट को अगर कोई चीज के बारे में पूछना है या फिर कैसा लॉ है, क्या करना चाहिए, ये सब अगर वो कोई लीगल एडवाइस चाहते हैं तो वो आपके सुप्रीम कोर्ट से मांग सकते हैं। इसी को कहा जाता है आपका एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। फिर है आपका रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन। रिवाइजरी जैसे मैंने बताया कि जितने लोअर कोर्ट्स है जितने इंडिया में लोअर कोर्ट्स है उनका जो जजमेंट है उसको चैलेंज किया जा सकता है और अगर सुप्रीम कोर्ट चाहे उसको चेंज भी कर सकता है। इसीलिए दिया हुआ है रिवाइज। रिवाइज मतलब कोई भी कोर्ट का लॉ जो है उससे वो चेंज कर सकते हैं, इसलिए उन केसेस को कहा जाता है रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन। फिर सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है जुडिशियल रिव्यू। अगर आप लॉ की पढ़ाई करोगे या इंडियन पॉलिटी के बारे में पढ़ोगे तो देखोगे जुडिशियल रिव्यू जो है वो आपका सबसे इंपॉर्टेंट है। जुडिशियल रिव्यू किस पे काम करता है? तो वो काम करता है आपके आर्टिकल 13 पे। आर्टिकल 13 में क्या लिखा हुआ है? अगर कोई भी लॉ, कहीं भी ऐसा लॉ बनेगा जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ होगा, कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ होगा, तो फिर उसको नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। नल एंड वॉइड मतलब क्या हुआ? वो नियम को गलत डिक्लेयर कर दिया जाएगा वो, या फिर वो नियम को आप इम्प्लाई नहीं कर सकते इंडिया में। तो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ कोई भी नियम होगा तो वो नियम को कैंसिल कर दिया जाएगा अंडर जुडिशियल रिव्यू। I hope आप लोग को ये समझ में आ गया। ओरिजिनल है आपका डायरेक्टली जो केसेस जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में, रिट है मतलब हम लोग के जो फंडामेंटल राइट्स है कॉन्स्टिट्यूशन में उसके अगेंस्ट अगर कोई केसेस हो, मतलब उसके खिलाफ अगर लोगों को नहीं दिया गया उसका राइट, तो फिर जा सकते हैं। अपीलेट होता है मतलब लोअर कोर्ट में कोई जजमेंट पास किया गया और उसको चैलेंज करने के लिए हम लोग जब जाते हैं, एडवाइजरी हो गया प्रेसिडेंट के लिए। प्रेसिडेंट को अगर कोई लीगल मैटर्स में कोई एडवाइस चाहिए तो वो होता है एडवाइजरी। रिवाइजरी हो गया लोअर कोर्ट के कोई जजमेंट को अगर सुप्रीम कोर्ट ओवरटर्न कर दे या मतलब कि चेंज कर दे। जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल रिव्यू में कॉन्स्टिट्यूशन में जो लॉज लिखे हुए हैं उनके खिलाफ अगर कोई दूसरा लॉ बनाए या फिर कुछ भी बनाए तो अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है तो फिर वो नियम आपका नल एंड वॉइड है, मतलब वो नियम जो है वो आपका माना नहीं जाएगा इंडिया में। फिर देखेंगे right to information. Right to information इसे फेमसली आरटीआई बोला जाता है और आरटीआई एक्ट से ये बना था। आरटीआई एक्ट 2005 में जब ये पास किया गया था तब ये बना था राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट। और इससे पहला इस टर्म को या फिर इस सोच को किसने लाया था, वो थे आपके थॉमस जेफरसन में। तो राइट टू इंफॉर्मेशन किस चीज पे डिपेंड है, वो डिपेंड है on the participation, transparency, legitimacy and responsiveness of the government. तो जो गवर्नमेंट है डेमोक्रेटिक कंट्री में उसको आपका पार्टिसिपेशन, ट्रांसपेरेंसी, लेजिटिमेसी और रेस्पॉन्सिव के लिए।
रिस्पॉन्सिवनेस के लिए बनाया गया ये right to information. Right to information क्या है उसके बारे में बात करते हैं। मान लीजिए कोई एक गवर्नमेंट बॉडी है और उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं, डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं। अब क्या होता है, आप आरटीआई कर सकते हैं और राइट टू इंफॉर्मेशन के द्वारा आप पूछ सकते हैं कि ये सब जो डॉक्यूमेंट्स है ये सब मुझको पता करना है, और इसका रिप्लाई आपको थर्टी डेज के अंदर मिल जाएगा। थर्टी डेज के अंदर ये सब न्यूज़ देने का मतलब रिप्लाई करने का टाइम मिलता है कि थर्टी डेज के अंदर ये जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको मिल जाएंगे। यही है आपका राइट टू इंफॉर्मेशन। इसमें भी अगर देखा जाए, इसमें एक क्लॉज है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923। इसमें अगर गवर्नमेंट कोई डाटा को ऐसा कर दे कि ये जो डाटा है ये आपका सीक्रेट डाटा है या फिर ये लोगों के लिए सही नहीं है, तो वो डाटा आपको नहीं मिलेगा थ्रू द आरटीआई एक्ट। आपको ये रिप्लाई मिल जाएगा कि गवर्नमेंट ने इसे बंद कर दिया या फिर गवर्नमेंट का इस डॉक्यूमेंट के ऊपर आप आरटीआई नहीं लगा सकते। तो इसे ही कहा जाता है ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट। जो ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है वो आपका पब्लिकेशन के लिए या फिर पब्लिक के लिए अवेलेबल नहीं है। ये सब आपके कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट है, कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लोकपाल और लोकायुक्ता के बारे में। लोकपाल और लोकायुक्ता, अगर लोकपाल की बात की जाए तो लोकपाल को पास किया गया था लोकपाल एंड लोकायुक्ता एक्ट 2013 के द्वारा। लोकपाल और लोकायुक्ता ये जो टर्म है इसको निकाला गया था बाय डॉक्टर एल एम सिंघवी। इसका मेन काम जो था गवर्नमेंट और इंडिया में जितना भी करप्शन होता है उसे रोकने के लिए, to prevent the corruption in India. Lokpal और लोकायुक्ता क्या करता है, ये दोनों आपके स्टैट्यूटरी बॉडीज है। स्टैट्यूटरी बॉडीज क्या है, जो आपके लॉ पास कर सकते हैं और अगर लॉ कोई ना माने तो उसके अकॉर्डिंग उसको पनिशमेंट भी दे सकते हैं। लोकपाल और लोकायुक्त क्या करते हैं, आपके जो पहले तो ये समझ रहे हैं लोकपाल जो है वो सेंटर के लिए है और लोकायुक्त स्टेट के लिए। अब लोकपाल और लोकायुक्त जो है इनका काम यही है कि कहीं पे अगर करप्शन चले तो फिर करप्शन की केसेस इनके पास आते हैं और ये उन केसेस को सुनते, उसके अकॉर्डिंग पनिशमेंट देते या फिर ज़्यादातर ट्राई करते कि उसी केस को वहीं पे सॉल्व कर दिया जाए दोनों पार्टीज के बीच में। तो ये है आपका लोकपाल या फिर लोकायुक्त का काम।
इसे इंग्लिश में कहा जाता है आपका ऑम्ब्यूड्समैन। ऑम्ब्यूड्समैन वो होता है जो करप्शन के बारे में सुनता है और करप्शन की केसेस जो है उनको सॉल्व करने का कोशिश करता है। इसी को इंग्लिश में कहा गया है ऑम्ब्यूड्समैन। और लोकपाल एक्ट के बारे में बात की जाए कि लोकपाल का बिल कब लाया गया था, तो वो पार्लियामेंट में लाया गया था 1960s को। और पहले बार किसने लाया था, तो फिर पहली बार उस बिल को लाया था आपके अशोक कुमार सेन ने। तो 1960s, उसके बाद इतने साल लग गए उसको पास करने के बाद। और हम सबको ही पता है कि अन्ना हजारे ने अनशन किया था, तभी जाके आपका लोकपाल पास हुआ था। तो ये तो बहुत कॉमन है कि ये पास होने में इतना टाइम क्यों लग गया, क्योंकि इसको पास कहाँ करना है, तो फिर ये इसको पास करना है पार्लियामेंट में। और पार्लियामेंट में कौन है, तो वहाँ पर है आपके मिनिस्टर्स। और हम सबको पता है कि हर एक मिनिस्टर बहुत ही अच्छे इंसान होते हैं, उनका करप्शन से कोई मतलब नहीं होता है, इसीलिए आपका लोकपाल जो पास करने में इतना टाइम लग गया था। अब पढ़ेंगे हम लोग नीति आयोग के बारे में। नीति आयोग की बात अगर की जाए तो इसे अभी के जो गवर्नमेंट है उन्हीं ने लाया था। नीति आयोग से पहले क्या था, तो नीति आयोग से पहले था आपका प्लानिंग कमीशन। तो प्लानिंग कमीशन को हटा के नीति आयोग लाया गया। तो ये प्लानिंग कमीशन क्यों हटाया गया था? प्लानिंग कमीशन जो है वो आपका मेनली जो प्लान्स है वो सब बनाते थे सेंटर के लिए और फिर उसे भेज दिया जाता था स्टेट्स के लिए। तो जितने भी प्लान्स है वो सब सेंटर में बनाए जाते हैं और फिर जाते थे स्टेट्स में, और इसको कहा जाता था आपका trickle down, trickle down effect. मतलब जो अच्छा होगा वो आपके सेंटर से आस्ते आस्ते नीचे स्टेट्स में जाएगा और स्टेट्स में जाने के बाद आपके रीजियंस में जाएगा, रीजियंस के में जाने के बाद आपके विलेजेस, ब्लॉक्स ये सब में जाएंगे। इसे कहा जाता था आपका ट्रिकल डाउन इफेक्ट। और ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ था और इसलिए ट्रिकल डाउन को हटा के लाया गया नीति आयोग। नीति आयोग में क्या किया गया, यहाँ पर बॉटम अप अप्रोच अप्लाई किया गया। बॉटम अप नीति आयोग में क्या होता है, जितने चीफ मिनिस्टर्स है स्टेट्स के और यूनियन टेरिटरीज के जितने गवर्नर्स है उनके एक साथ लाया जाता है और फिर वो कोई प्लान देते हैं और सेंटर और स्टेट मिलके प्लान बनाते हैं ताकि सभी का भला हो पाए। यही है मेनली जिसलिए नीति आयोग लाया गया था। नीति आयोग कब लाया गया था? ये लाया गया था आपके फर्स्ट जनवरी 2015 को। तो इसमें जो अप्रोच यूज किया जाता है वो है आपका बॉटम अप अप्रोच।
इसके जो चेयरपर्सन है, इसके चेयरपर्सन है आपके प्राइम मिनिस्टर। इसके जो गवर्निंग काउंसिल है, गवर्निंग काउंसिल है आपके चीफ मिनिस्टर और lieutenant governors of the union territories. इसके अलावा भी बहुत सारे एडुकेटेड पर्सन और साइंटिस्ट को लाया जाता है ताकि नीति आयोग के जो प्लान्स है उनको अच्छी तरीके से प्लान किया जा सके। इसके पहले प्लानिंग कमीशन अगर बात की जाए, प्लानिंग कमीशन में सिर्फ एक ही टाइम था कि पाँच साल के लिए कोई प्लान बनाया जाता था, मतलब कोई भी प्लान है वो पाँच साल के लिए इम्प्लाई किया जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे प्लान होते थे जो पाँच साल से पहले ही ख़त्म हो जाते थे। मानिए चार साल में ख़त्म हो गया, तीन या फिर दो साल में ख़त्म हो गया, पर उस पर पैसा लगाया जाता था पाँच साल तक, इसलिए गवर्नमेंट का बहुत सारा पैसा खर्चा हो जाता था। पर ऐसे बहुत सारे काम थे जो पाँच साल से भी ज़्यादा टाइम लगता है, जैसे छः साल, सात साल, आठ साल। मान लीजिए कोई रोड बनाना है या फिर कोई ब्रिज बनाना है तो उसके लिए काफ़ी टाइम लगेगा, पर उस पर सिर्फ पाँच साल के लिए काम किया जाता और उसके बाद उसको इग्नोर कर दिया जाता था। उस पर खर्चा तो किया जाता था पर उससे कोई प्रोडक्ट नहीं मिलता था। इसलिए नीति आयोग ने क्या किया, नीति आयोग ने हर एक जो प्लान है उसे तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया। कोई कोई प्लान है जो तीन साल में कंप्लीट होगा, सात साल के लिए प्लान बनाया और पंद्रह साल के लिए प्लान बनाया। इससे क्या हुआ, जो प्लान है उसको अप्रोप्रिएट टाइम मिलेगा। इस प्लान के लिए कितना टाइम चाहिए वो नीति आयोग डिसाइड करती है और उसके हिसाब से इन तीन कैटेगरीज में एक में उसको डिवाइड करती है। इससे क्या होता है, गवर्नमेंट का जो फंड है वो सही काम के लिए जाता है और वो सही तरीके से यूज भी होता है। तो अगर नीति आयोग में देखा जाए तो नीति आयोग को दो हिस्से में डिवाइड किया गया, दो हब्स है, मतलब वर्किंग सेक्टर्स है। पहले को कहा जाता है team India hub. Team India का हब क्या करता है, ये काम करता है between the states and the centre, दोनों के बीच में अच्छे रिलेशन बने रहे और दोनों एक दूसरे के आइडियाज एक्सचेंज करे और एक दूसरे के डेवलपमेंट के लिए काम करे, वो काम है आपका टीम इंडिया हब। और फिर सेकंड है आपका नॉलेज एंड इनोवेशन हब। तो ये नाम से ही पता चल रहा है कि नीति आयोग में जितना आपका डेवलपमेंट होता है, डेवलपमेंट का काम होता है या फिर प्लानिंग किया जाता है, वो सब होता है आपके नॉलेज एंड इनोवेशन हब में। तो ये आपका हायर एजुकेशन का जो चैप्टर है ये यहीं पे ख़त्म होता है। तो चलिए एक बार इसका रिवीजन कर लेते हैं।
और एक बाकी है good governance index. Good governance index कुछ नहीं है, इसे जीजीआई कहा जाता है। इसमें जो मेजर स्टेट्स है इंडिया के, जो मेजोरिटी जीडीपी कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया के लिए, उनका एक रैंकिंग देखा जाता है। इसमें आपके 18 स्टेट्स है जो मेजोरिटी जीडीपी कंट्रीब्यूट करता है इंडिया के लिए, उनका एक रैंकिंग देखा जाता है, ओवरऑल रैंकिंग। इसमें आपका public infrastructure, judicial, public health सब कुछ मिला के देखा जाता है और रैंकिंग दिया जाता है। इसको स्टार्ट किया गया था 2014 के 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर क्या है, तब उस दिन जन्मदिन है आपके अटल बिहारी वाजपेयी का। तो इस दिन को स्टार्ट किया गया था आपका गुड गवर्नेंस इंडेक्स और इसमें रैंकिंग दिया जाता है। अगर रैंकिंग का माने तो 2019 में पहला रैंकिंग में कौन था, तो वो थे आपके तमिलनाडु। चलिए रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे थे पार्लियामेंट के बारे में। पार्लियामेंट के दो हिस्से हैं, एक है राज्यसभा, दूसरा है आपका लोकसभा। राज्यसभा के जो मेंबर्स है वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं, उन्हें इलेक्ट कौन करता है, लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स। उसका जो मैक्सिमम सीट है आपका 250 है, जिसमें कि आपके 238 है सीट्स, वो आपके यूनियन टेरिटरी और स्टेट के, और 12 सीट जो है वो प्रेसिडेंट इलेक्ट करते हैं कि उस 12 सीट में कौन-कौन जाएंगे। तो ये जो है ये एक परमानेंट बॉडी है और जो मेंबर्स इलेक्ट होते हैं वो 6 साल बाद उनको हटा दिया जाता है या फिर उन्हें री इलेक्शन किया जाता है। और 1/3 जो मेंबर है, 1/3 member retires every 2 years in the Rajya Sabha. अब देखेंगे आपके लोकसभा के बारे में। लोकसभा की अगर बात किया जाए तो यहाँ पर आपके जो मेंबर्स हैं उन्हें डायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है। इसमें जो टोटल सीट है वो है आपके 552। इसमें से आपके 530 सीट जो है वो जाते हैं आपके स्टेट से, 20 सीट जाते हैं आपके यूनियन टेरिटरी से और 2 सीट जाते हैं आपके एंग्लो इंडियन मेंबर्स से, जो इलेक्ट कर which are elected by the president. तो यहाँ पर अगर प्रिसाइडिंग ऑफिसर की बात की जाए तो यहाँ पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो होते हैं वो होते हैं स्पीकर। इनके पास काफी सारे पावर्स होते हैं। जैसे जो स्पीकर होता है कोई जॉइंट सेशन में, ये आपके प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है। जॉइंट सेशन क्या है?
ऑफिसर। तो कभी भी जॉइंट सेशन होगा तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर कौन होंगे, तो वो होंगे आपके स्पीकर। तो स्पीकर जो है जॉइंट सेशन में बात करते हैं। तो यहाँ पर अगर कॉन्फिडेंस या फिर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया जाए तो वो भी आपके पास होता है लोकसभा में। और मनी बिल का भी जो बात है उसे इंट्रोड्यूस किया जा सकता है सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में। लोकसभा को ज़्यादा पावर्स इसलिए मिले हैं क्योंकि वो directed, directly elected by the members of the India. फिर हम लोग पढ़ेंगे यूनियन बजट। यूनियन बजट अगर बात की जाए तो उसमें तीन हिस्से हैं। पहला है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जो कि सबसे बड़ा है अमाउंट ऑफ मनी के हिसाब से। यहीं से आपके टैक्सेस, लोन्स और जो फंड्स मिलते हैं इंडिया को वो सब रखा जाता है और इसको खर्चा करने के लिए आपका अप्रूवल लेना पड़ता है पार्लियामेंट से। बाकी दो जो है कॉन्टिजेंसी और पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, इससे पैसा निकालने के लिए आपका पार्लियामेंट से परमिशन नहीं लेना पड़ता है। कॉन्टिजेंसी फंड ऑफ इंडिया क्या है, ये एक स्पेशल फंड है जो कि आपके प्रेसिडेंट के और फाइनेंशियल मिनिस्टर ऑफ इंडिया के लिए रखा जाता है कि कोई भी इमरजेंसी हो तो इसको यूज कर सकते हैं। पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया क्या है, पब्लिक अगर अपना पैसा दे, अपना कोई फंड दे या फिर डोनेशन दे तो वो जिस जगह पे जमा होता है उसे कहा जाता है पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया। फिर हम लोग पढ़ेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के बारे में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के बारे में अगर बात करें तो फिर जो कंपलसरी चीज़ है वो है आपका सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए या फिर इन तीनों चीज़ों में से एक चीज़ होना चाहिए। ये तीन क्या है, तो पहला होता है कि वो हाई कोर्ट के जज रहना चाहिए पाँच साल के लिए, या फिर एडवोकेट रहना चाहिए हाई कोर्ट के दस साल के लिए, या फिर ही शुड बी अ डिस्टिंग ही या फिर she should be a distinguished jurist of for the in the opinion of the president. इसके बाद ये देखेंगे सुप्रीम कोर्ट से जज को कैसे दूर रखा जाता है। सुप्रीम कोर्ट से आपके ये गवर्नमेंट जो है या फिर पॉलिटिक्स है उससे दूर कैसे रखा जाता है। तो फिर जो सैलरीज और अलाउंसेस होते हैं इन्हें लिया जाता है from the consolidated fund of India. तो ये डायरेक्टली वहां से आते हैं और कोई मिनिस्टर्स इम्प्लाई नहीं करता है, कोई मिनिस्टर्स को इन्वॉल्व नहीं किया जाता है इनके सिलेक्शन से, और सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट अगर चाहे तभी रिमूवल किया जा सकता है आपके जज of supreme court of India का। जुरिस्डिक्शन अगर बात किया जाए तो फिर यहाँ पर है आपका original jurisdiction, great jurisdiction, appellate, advisory, revisory और आपका है जुडिशियल रिव्यू।
Right to information, right to information में क्या होता है, आप जो गवर्नमेंट है उनको क्वेश्चन कर सकते हैं और वो आपको रिप्लाई देंगे within thirteen days if the document जो आप मांग रहे हैं दैट आर नॉट कॉन्फिडेंशियल. फिर है आपका लोकपाल और लोकायुक्त। लोकपाल है आपके सेंटर के लिए, लोकायुक्त है आपका स्टेट के लिए। तो इसे पास किया गया था 2013 में। इसमें आपका स्टैट्यूटरी बॉडीज बनाया गया जो आपके एंटी करप्शन में, एंटी करप्शन केसेस जो है उनकी सुनवाई कर सकते हैं। इसके बाद देखेंगे नीति आयोग के बारे में। नीति आयोग बनाया गया था प्लानिंग कमीशन को हटा के ऑन फर्स्ट जनवरी 2015। इसमें जो मेन अप्रोच यूज किया जाता है बॉटम अप, और सेंटर्स, सेंटर्स को इन्वॉल्व किया जाता है in the planning and the development of the country. अगर नीति आयोग की बात की जाए तो इसको दो हिस्से में डिवाइड किया गया, टीम इंडिया हब जो कि सेंटर और स्टेट के रिलेशन के बारे में देखता है, और दूसरा है आपका नॉलेज एंड इनोवेशन हब जहाँ पर सारे डेवलपमेंट और प्लानिंग किया जाता है। फिर आता है आपका good governance index. Good governance index start किया गया था आपके 2014 25 दिसंबर को, जिस दिन आपका अटल बिहारी वाजपेयी का जन्मदिन था। तो यहाँ पर इंडिया को जो जो मेजर स्टेट्स है, जो मेजोरिटी जीडीपी आपका कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया के लिए, उनका एक रैंकिंग दिया जाता है। तो अगर 2013 में रैंकिंग माने नंबर वन स्टेट कौन था, तो फिर वो था आपका तमिलनाडु। तो आज के लिए क्वेश्चन देख लेते हैं। Rajya Sabha dissolves in how many years? Option A है फाइव, ऑप्शन बी है सिक्स, ऑप्शन सी है टू, या फिर ऑप्शन डी है नेवर। राज्यसभा जो है वो कितने सालों में डिसॉल्व होती है? पहला ऑप्शन है आपका फाइव इयर्स, दूसरा ऑप्शन है सिक्स इयर्स, तीसरा ऑप्शन है दो इयर्स, या फिर ऑप्शन डी है कभी नहीं। आपका जो आंसर है उसे मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही रहा और थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए।